IPL 2021 में अब तक खेले कुल नौ मैचों में पाँच मैच जीतकर भले ही आरसीबी की टीम टॉप चार टीमों में बनी हुई है, लेकिन अभी भी विराट कोहली की टीम पर प्लेऑफ की दौड़ से बाहर होने का खतरा मंडरा रहा है। प्लेऑफ की रेस में बने रहने के लिए आज मुंबई इंडियंस के खिलाफ आरसीबी की टीम को हर हाल में जीत हासिल करना होगा। दूसरी तरफ़ पिछले दो मैचों में हार के बाद पॉइंट्स टेबल में छठे नंबर पर पहुँच चुकी मुंबई इंडियंस की टीम भी बाकी बचे हुए मैचों में जीत के साथ टॉप चार टीमों में जगह बनाना चाहेगी। मुंबई इंडियंस और आरसीबी के लिए आज के मैच में करो या मरो की स्थिति बन चुकी है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर किस टीम का रहेगा दबदबा। हालाँकि क्रिकेट के जानकार मान रहे हैं, इस मैच में जीत के साथ मुंबई इंडियंस की टीम आईपीएल में वापसी कर सकती है। दरअसल पिछले दोनों मैचों में घटिया बल्लेबाजी के वजह से मुंबई इंडियंस की टीम को हार का सामना करना पड़ा है। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो युवा बल्लेबाज सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन की नाकामी ही मुंबई इंडियंस के हार की सबसे बड़ी वजह रही। हालाँकि माना जा रहा है कि आज आरसीबी के खिलाफ सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन तूफानी बल्लेबाजी कर तहलका मचा देंगे। इसके अलावा दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज हार्दिक पंड्या की कमी मुंबई इंडियंस को बहुत खल रही है। आरसीबी के खिलाफ मैच में खास तौर पर क्रिकेट फैंस की निगाहें टिकी रहेगी मुंबई इंडियंस के कप्तान और स्टार बल्लेबाज रोहित शर्मा पर। इसके अलावा आज हार्दिक पांड्या का भी खेलना लगभग तय माना जा रहा है। क्रिकेट विशेषज्ञ सुझाव दे रहे हैं कि आज आरसीबी के खिलाफ रोहित शर्मा के साथ हार्दिक पांड्या को बतौर सलामी बल्लेबाज उतारा जाए तो मुंबई इंडियंस की टीम कम से कम 300 रनों का विशाल स्कोर खड़ा कर सकती है।